शुक्र है आज केजरीवाल जी को जनता की याद तो आई। पिछले दस साल में जो व्यक्ति ये लगातार कहता था कि हम जनता से पूछकर अपने फैसले लेंगे, आज दस साल बाद जब उनको मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा, और ये मैं बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर ये अपनी स्वेच्छा से इस्तीफा देते तो उस समय देते जिस समय इनके ऊपर आरोप लगे थे। स्वेच्छा से इस्तीफा देते तो तब देते जब वो जेल गए थे, जब भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे। आज जब कोर्ट ने इस तरीके की बंदिशें इनके ऊपर लगाई कि आप फाइल साइन नहीं कर सकते, ऑफिस नहीं जा सकते, ऐसे समय में मजबूरी में उनको इस्तीफा देना पड़ा और इस्तीफा देते ही जनता की याद आ गई। कोई बात नहीं, लेकिन जनता के कुछ सवाल भी हैं और जनता ये जानना चाहती है कि जो 10 साल आपको दिए, रादर 11 और 12 साल होने को हैं, जो जनता को आपने वादे किए थे कि भ्रष्टाचार खत्म कर देंगे, क्या हुआ उस वादे का? आज आपके साथ साथ आपके उप मुख्यमंत्री, आपके पूरा मंत्रिमंडल लगातार भ्रष्टाचार के आरोपों में जेल की हवा खाकर आए हैं। आज जनता ये पूछना चाहती है कि उन्होंने बड़ी डेवलपमेंट की बात की थी, कहाँ है वो डेवलपमेंट, कहाँ है वो 500 स्कूल, कहाँ है वो हॉस्पिटल्स, कहाँ है जनता को ये वादा किया गया था कि पानी फ्री देंगे। आज जनता को गंदा पानी पीने पर मजबूर किया जा रहा है। आज जनता पैसे से बोतल खरीद कर टैंकर माफिया को बढ़ावा दिया जा रहा है। और इसी तरीके से अगर मैं बात करूं तो जनता आज सवाल पूछती है, कहीं ना कहीं उनको आज भी इस बात का एहसास हो जाना चाहिए कि जनता की मन की बात भी जरूर सुन ली जाए। सिर्फ मोदी जी की तरह अपने मन की बात अपने ऊपर ही आप सर्टिफिकेट देने का काम तो कर सकते हैं, लेकिन जनता क्या सोचती है उसके बारे में भी जरूर विचार करें। ये वही व्यक्ति हैं जब पावर में नहीं थे तो ये कहते थे कि हम मुख्यमंत्री बन भी गए तो एक छोटे से मकान में रहकर अपना काम चलाएंगे, जनता की सेवा करेंगे। ये वही व्यक्ति हैं जो कहते थे कि मैं वैगन are में ही खुश हूं। अब दोबारा से उसी की पुनर्वर्ती होने जा रही है। ये ड्रामा यही नहीं रुकने वाला, क्योंकि आज आप लोगों ने देखा होगा कि पिछले कई दिनों से जब से मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया है, डिमांड आ रही है इनके लोगों से कि केजरीवाल जी को सरकारी मकान दिया जाए, बड़ा मकान दिया जाए, दिल्ली में, सेंट्रल दिल्ली में दिया जाए। आज कहीं ना कहीं देखिए ये जनता के सामने अब पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुके हैं और जनता ये जानती है कि माननीय शीला जी ने दिल्ली का निर्माण किया था। शीला जी ने ब्रिक बाय ब्रिक दिल्ली को एक वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने का काम किया था और आज कहीं ना कहीं वो शीला जी तब भी याद आती हैं जब उन्होंने सोशल जो सिक्योरिटी थी लोगों की, चाहे वो राशन कार्ड के रूप में हो, चाहे सिलेंडर, फ्री सिलेंडर देने की बात हो, चाहे पेंशन्स की बात हो, उन सब में उन्होंने बहुत बेहतर काम किया था। उन्होंने बसों का जो था एनवायरनमेंट को सुधारने का काम किया, बसें डीजल से थी उनको सीएनजी में कन्वर्ट करने का काम किया। आज पूरी दिल्ली में अगर फ्लाईओवर्स का नेटवर्क है या मेट्रो का नेटवर्क है तो वो कहीं ना कहीं शीला जी की देन है। आज उनके ऊपर इस तरीके के इल्जाम लगाना कि अहंकारी सरकार थी, आप याद करिए कि आप वही व्यक्ति हैं जिन्होंने उनके ऊपर पहले भी आरोप लगाए थे और अल्टीमेटली कोर्ट में जाकर माफी मांगनी पड़ी थी। तो जनता की अदालत में भी माफी की बजाय आज भी अपने आप को कट्टर ईमानदारी का सर्टिफिकेट देने वाले केजरीवाल जी को 2025 में जनता सर्टिफिकेट देगी कि किस तरीके का वो कि उनके बारे में वो क्या सोचती है।
एक आखिरी बताया जा रहा है।
बहुत दुख की बात है कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम की बराबरी करने की एक कोशिश या उनकी तुलना केजरीवाल से करना, ये हिंदू धर्म के लिए शर्म की बात है, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम राम की हम सभी जहां आराधना करते हैं, पूजा करते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने मर्यादा को रखते हुए अपने धर्म को बचाने के लिए जंगल में जाने का काम किया। और दूसरी तरफ केजरीवाल जी जो भ्रष्टाचार के मुकदमे झेलते हुए जेल में गए थे, पहले इनके सौरभ भारद्वाज जी ने एक बार नहीं दो बार ये तुलना करने की कोशिश की, आज भी वो पुनरावृत्ति हुई है, तो मुझे दुख है। और इससे कहीं ना कहीं जो हिंदू धर्म के लोग हैं वो कहीं ना कहीं आहत जरूर महसूस करेंगे।